Hello guys, welcome to this video. ये एक डेमो वीडियो है आपको एक आइडिया देने के लिए कि जो हमारा कोर्स है उसमें हम क्या-क्या चीज़ें सिखाएंगे और किस तरह की चीज़ें हम सिखाएंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में सिर्फ हम एक टॉपिक कवर करेंगे, जो हमारी PROFESSIONAL DESIGNS होती हैं, जो हमारी प्रेजेंटेशन डिज़ाइन होती हैं, उसको प्रोफेशनल तरीके से हम कैसे बनाते हैं, ये इस वीडियो में हम सीखेंगे। अब जो डिज़ाइंस स्क्रीन पर देख रहे हैं वो डिज़ाइंस भी ऐसे ही बनी हुई हैं, इसी तरीके से बनी हुई हैं, इन्हीं रिसोर्सेज को यूज़ करके बनी हैं। अच्छा, तो एक ब्रीफ ओवरव्यू ले लेते हैं कि इस वीडियो हम करने क्या वाले हैं। हम सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप से, सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप से बस हमें जो बहुत ही आसान यूआई है उसको यूज़ करते हुए यहाँ पे graphics बनाने हैं। हम यूज़ करेंगे टॉप क्वालिटी रिसोर्सेज। जो टॉप क्वालिटी रिसोर्सेज हैं जो बिल्कुल free हैं, उनको यूज़ करके, उनके प्रीमेड टेम्पलेट्स यूज़ करके हम उनको बस थोड़े से अपने तरीके से उसमें एडिट्स करके हम ये टेम्पलेट्स बनाएंगे, हम ये डिज़ाइंस बनाएंगे। इंस्टेंट प्रैक्टिकल, ये हमारे कोर्स का एक पार्ट है कि हम जो भी चीज़ें सीखते हैं उसका अगर हम प्रैक्टिकल नहीं करेंगे तो वो कहीं ना कहीं हमें वो डीप में वो चीज़ें समझ में नहीं आएंगी या फिर अच्छे तरीके से वो चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। इसलिए डीप में और एक पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए ये ज़रूरी है कि आप उसका प्रैक्टिकल वर्जन भी सीखें। प्रोफेशनल डिज़ाइन और टेम्पलेट्स आपको इस कोर्स के साथ free मिलेंगी। ये कोर्स भी आपके लिए free है। जो टेम्पलेट्स हैं, ओवर अ थाउजेंड टेम्पलेट्स हमने इंक्लूड किए हुए हैं, वो भी आपके free मिलेंगे। आप अगर आप इस कोर्स को लेना चाहते हैं तो आप description में एक लिंक दिया हुआ है फॉर्म का, उस फॉर्म को भरें और आपको ये कोर्स free में दिया जाएगा। अच्छा, इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, जो रिसोर्सेज हैं, जो प्रीमेड टेम्पलेट्स और डिज़ाइंस हमें प्रोवाइड कराती हैं, उनसे हम उनको एडिट करेंगे और उनसे प्रोफेशनल डिज़ाइंस हम बनाएंगे जो हमारे प्रोफेशनल वर्ल्ड में यूज़ होते हैं, जो प्रेजेंटेशन यूज़ होती हैं, उनको हम यहाँ पे बनाएंगे। ओके, सो अब हम सीधे चलते हैं उन वेबसाइट्स पर, उन रिसोर्सेज पर जो हमें बताएंगे कि हमें काम कैसे करना है। उससे पहले हम देख लेते हैं कि हमें graphic designing सीखनी क्यों चाहिए। अभी जो इंटरनेट का इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो रहा है, लोग इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो चुके हैं उससे, जैसे मीम्स वगैरह शेयर हो रहे हैं, और ग्राफिक एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रहा है आ, लोगों को इन्फ्लुएंस करने में, लोगों तक अपनी बात पहुंचाने में। इसलिए मुझे लगता है कि अगर आप graphic designing सीखेंगे, अगर आप पर्सनल ब्रांड भी बनाना चाहते हैं, आप प्रोफेशनल वर्ल्ड में कुछ करना चाहते हैं, तो वो आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। अपनी चीज़ों को अच्छे से प्रेजेंट करने के लिए ये भी ज़रूरी है कि आप graphic designing सीखें। और इस वीडियो में हम सिर्फ बहुत ही आसान टूल्स पर काम करेंगे जिनमें हमें सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप करना है।
ठीक है, तो हम देखते हैं कि हमें ये सीखना क्यों चाहिए। ये एक वेबसाइट है और ये कहती है कि आप जो ग्राफिक डिज़ाइनिंग है उसमें क्रिएटिव होने पे आपको पैसे मिलते हैं। हम जानते हैं कि इंडिया जैसी जगह पर आप क्रिएटिव होना, आपको ये कहा जाता है कि क्रिएटिव होने से पैसे नहीं मिलते, लेकिन ये एक ऐसा प्रोफेशन है जहाँ पर क्रिएटिव, जितना ज़्यादा आप क्रिएटिव होंगे उतना ज़्यादा आपको इनकम होगा, उतना ज़्यादा आपको पे किया जाएगा। आप खुद के बॉस होंगे। आप खुद के बॉस ऐसे होंगे कि अगर आप चाहें तो इसमें freelancing भी आप कर सकते हैं। तो इसलिए इसमें कहा जाता है कि आप खुद के बॉस हैं। बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल रही हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, जोमेटो, ये सारी कंपनीज़ बहुत ज़्यादा देख रही हैं क्योंकि इन्हें अपनी जो बात है वो कम से कम शब्दों में और अट्रैक्टिव वे में लोगों तक पहुंचानी है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा हायरिंग करते हैं ग्राफिक डिज़ाइनिंग में। इसलिए आपको इसलिए आपको मुझे लगता है कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीखनी चाहिए। हर कोई दिन सेम नहीं होता, not two days are same. हर दिन हर दिन आपको नए नए चैलेंजेस मिलेंगे, आपको नई नई चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, नई नई चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। तो not every day is the same day, ठीक है। और डिज़ाइनर्स का जो काम होता है काफ़ी फ़न काम होता है। आपको जो आप करते हैं उसमें आपको क्रिएटिविटी लाना है, आपको अलग अलग रिसोर्सेज यूज़ करने हैं, आपको बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर करना है। तो I think it's a fun thing to do, ठीक है। तो अब हम सीधा चलते हैं स्लाइड गो पे। आपको सिंपली क्लिक करना है स्लाइड गो डॉट कॉम। यहाँ पर क्लिक करते ही आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार का रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ ये जो टेम्पलेट्स आपको दिए हुए हैं उनको यूज़ करके हम एक अपनी प्रेजेंटेशन बनाएंगे। तो लेट्स से कि हम प्रेजेंटेशन बना रहे हैं अपने एक इवेंट की, तो मैं यहाँ पे सर्च करूँगा इवेंट। इवेंट मैंने यहाँ पे सर्च किया और ये मुझे कुछ सजेस्ट करेगा प्रीमेड टेम्पलेट्स का। यहाँ पर हम देखेंगे कि हमें कौन सी टेम्पलेट अच्छी लग रही है, हमारे कंपनी के साथ, हमारे उस इवेंट के साथ वो जा रही है, उसी को हम यूज़ करेंगे। तो I think इसको हम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप कलर कोड भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको कलर कोड कौन सा चाहिए। तो I think blue जो है वो सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है, मैंने इसको सिलेक्ट किया। यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शंस हैं, या तो आप इसे डाउनलोड करके पावर पॉइंट में यूज़ करें या फिर डायरेक्टली आप गूगल स्लाइड पर यूज़ करें। तो हम यहाँ पे गूगल स्लाइड पर यूज़ करेंगे क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपके अलग से इसमें रिसोर्सेज लगें। इंटरनेट पर आप क्लाउड पर काम करें और वहीं से आप उसको ईजिली शेयर भी कर पाएँ। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप स्लाइड्स पर ही काम करें।
इसके स्पेसिफिकेशन में अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको 15 टाइप्स ऑफ स्लाइड्स इसमें दी जा रही हैं, थाउजेंड प्लस आइकन्स इसमें आपको दिए जा रहे हैं और यहाँ पर एस्पेक्ट रेशियो भी लिखा हुआ है, सिक्सटीन बाय नाइन का यहाँ पे एस्पेक्ट रेशियो है। तो मैं क्या करूँगा, मैं सिंपली इस पर क्लिक करूँगा, यूज़ अ गूगल स्लाइड। इस पर क्लिक करते ही आपको ये एक जगह ले जाएगा, आपको एक ये टैब पे ले जाएगा, वहाँ पर आपको मेक अ कॉपी पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही ये क्या करेगा, जो स्लाइड के ऊपर आपकी स्लाइड थी उसका एक कॉपी आपकी गूगल ड्राइव पर ये बना देगा। तो जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे आपके पास ये ओपन हो जाएगा। जो कॉपी है आपके स्लाइड की वो आपकी गूगल ड्राइव पर बन चुकी है। हम यहाँ पर डायरेक्टली इसको रीनेम करेंगे। लेट्स से कि हमने इसका नाम रखा फेयरवेल पार्टी। फेयरवेल पार्टी मैंने इसका नाम रख दिया है। अब पहले हम जल्द से जल्द इसमें जितनी भी स्लाइड्स दे रखी हैं उनको हम ओवरव्यू कर लेते हैं, उनको एक बार देख लेते हैं। काफ़ी स्लाइड्स इसमें अलग-अलग देख रखी हैं। यहाँ पर हम उसका जो पूरे दिन का प्लान है उसको हम यहाँ पे लिख सकते हैं। यहाँ पे जो स्पेसिफिकेशंस हैं या फिर जो इवेंट्स हैं वो हम यहाँ पे लिख सकते हैं। अलग-अलग चीज़ें यहाँ पे दे रखी हैं और in the end of the slide आपको कुछ आइकन्स भी दिए हुए हैं। जैसा कि मैंने बताया था कि इस स्लाइड्स में आपको ओवर थाउजेंड, वन थाउजेंड आइकन्स आपको दिए जाएंगे जिनको आप अलग-अलग स्लाइड्स में यूज़ कर सकते हैं। ये कुछ आइकन्स आपको दिए हुए हैं और यहाँ पर आपको जो कलर कोड यहाँ पर यूज़ किया गया है स्लाइड में वो भी दिया हुआ है। तो हम डायरेक्टली जाते हैं और इसको एडिट करते हैं। ठीक है, तो ये हमारी पहली स्लाइड है, इसको हम एडिट करेंगे। यहाँ पर जो इमेज लगी हुई है, ज़रूरी नहीं है कि आप इसी ही इमेज को यूज़ करें, आप कोई दूसरी इमेज भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम डायरेक्टली जाएंगे unsplash डॉट कॉम पर। unsplash डॉट कॉम एक वेबसाइट है जहाँ पर आपको बहुत सारी इमेजेस मिल जाती हैं और वो इमेजेस फ्री हैं और नॉन कॉपीराइट हैं। तो हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं वेबसाइट पे अनस्प्लैश पर और यहाँ पे हम सर्च करेंगे college. College हमने सर्च किया क्योंकि हम एक फेयरवेल पार्टी के ऊपर इन्फोग्राफिक बना रहे हैं। यहाँ पर हमने college सेलेक्ट किया और यहाँ पर जो भी आपको इमेजेस पसंद है उस पर आप क्लिक करें और उसे सिंपली डाउनलोड कर लें। जैसे ही आप उसे डाउनलोड कर लेंगे, आप वापस जाएंगे अपनी स्लाइड पर और सिंपली उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। जो आपकी पहली की, जो आपके पहले से, जो आपकी पहले से इमेज पड़ी हुई है उसको आप वहाँ से डिलीट कर दें और इस इमेज को यहाँ पर एडजस्ट कर दें।
ये हमने यहाँ पर इमेज को एडजस्ट किया। अब हम इसे पीछे ले जाएंगे क्योंकि ये हमारा जो कंटेंट है उसे छुपा रहा है, इसे हम थोड़ा सा तो इसे पीछे ले जाएंगे। हम सीधे जाएंगे अरेंज में, ऑर्डर, सेंड बैकवर्ड। तो इसका जो शॉर्टकट की है वो ये है कंट्रोल और डाउन बटन। अगर आपको पीछे ले जाना है तो आप डाउन बटन को दबाएं और अगर आपको ऊपर ले जाना है तो आप अपर बटन को दबाएं। तो मैं डाउन बटन को दबाऊंगा और ये हमारी जो इमेज है वो पीछे जा चुकी है। हम इसे एडिट कर चुके हैं। यहाँ पर हम लिखेंगे goodbye from the college, ये हमने लिख दिया। तो ये हमारी पहली जो स्लाइड है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब हम दूसरे पे जाते हैं। यहाँ पर हमें इवेंट्स जो हैं वो अरेंज करने हैं। तो इसके लिए मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पर कुछ इलस्ट्रेशन लगाया जाए। तो उसके लिए हम एक वेबसाइट पे जाएंगे, stories dot freepik dot com. Stories dot freepik dot com एक वेबसाइट है जो आपको इलस्ट्रेशन प्रोवाइड करती है। वहाँ पर हम सिंपली college टाइप करेंगे और वहाँ पर हम देखेंगे कि कौन से कौन से हमारे पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं। जो ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल हैं उनको हम थोड़ा सा एडिट करेंगे क्योंकि हमारा जो इलस्ट्रेशन होना चाहिए वो हमारे थीम के हिसाब से, हमारे स्लाइड्स के हिसाब से उसका कलर कोड मैच होना चाहिए। तो I think this will go with the slide. इसको मैंने सेलेक्ट किया। यहाँ पर अगर आप लेयर्स देखें, कैरेक्टर वन, इसे हम हाइड भी कर सकते हैं। जो हमारी लेयर्स हैं उनको हम हाइड भी कर सकते हैं। यहाँ पे जितनी भी लेयर्स हैं वो आपको सिंपली दिखा दी जाएंगे। यहाँ पर आपको चार कैरेक्टर मिलेंगे। उस कैरेक्टर में से आप कोई भी कैरेक्टर जो है यूज़ कर सकते हैं। I think जो सेकंड वाला ब्रो कैरेक्टर है वो हम यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप थोड़ा सा और लेयर देखें, जो इसकी शेडो है वो इसमें दिखाई दे जाती है। अगर हिडन कर दें तो शेडो जो है वो निकल जाती है और सिंपल रखें तो जो शेडो है वो विजिबल रखती है। अब जैसा कि मैंने कहा कि जो हमारा इलस्ट्रेशन होना चाहिए वो हमारी स्लाइड्स के साथ मैचिंग होना चाहिए और जो स्लाइड के कलर कोड हमने यूज़ किए हैं वो हमारी स्लाइड में ऑलरेडी गिवन है। तो हम सीधे जाएंगे और यहाँ से जो कलर कोड गिवन है उसको हम कॉपी करेंगे। हमने कलर कोड कॉपी किया, यहाँ पे इसका चेंज कलर करेंगे और हेक्सा कोड यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे। तो कुछ इस तरह का हमारा इलस्ट्रेशन बन चुका है। इसको हम सिंपली डाउनलोड करेंगे पीएनजी में। पीएनजी में ये डाउनलोड हो जाएगा। हमें किसी भी प्रकार की यहाँ पर आईडी नहीं बनानी पड़ेगी, कोई भी साइनअप नहीं करना पड़ा। ये हमारा पीएनजी में डाउनलोड हो गया है। इसको हम यहाँ से सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, एडजस्ट करेंगे। जैसे हमने पिछली बार एडजस्ट किया था उसी प्रकार से हम इसको भी एडजस्ट करेंगे।
ये एडजस्ट हो चुका है और ये भी स्लाइड हमारी गुड टू गो है। ऐसे ही करके आप बाकी की स्लाइड्स को भी एडिट करें, वहाँ पर इलस्ट्रेशन लगाएं और इसी तरह से आप पूरी अपनी प्रेजेंटेशन को बना सकते हैं। ये तो ही प्रेजेंटेशन की बात। आगे आपको इमेज कैसे एडिट करनी है, आपको मीम्स कैसे बनाने हैं, आपका फेसबुक प्रोफाइल हो या फिर कोई भी प्रोफाइल हो, लिंक्डइन प्रोफाइल हो, इन्फोग्राफिक्स आपको बनाने हैं, केस स्टडीज़ आपको लिखनी है, आपके थॉट्स आपको लिखने हैं, इस पूरे पर हम एक पूरा कोर्स बनाने वाले हैं। उस कोर्स में हर एक टॉपिक पर, हर एक वेबसाइट पर हम डेडिकेटेडली एक वीडियो बनाने वाले हैं, साथ में उसके प्रोजेक्ट्स बनाने वाले हैं और आपको more than thousand templates and slides free दी जाएंगी उसके साथ। तो अगर आप वो कोर्स लेना चाहते हैं तो इस वीडियो की description में जाएं, वहां पर आपको एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को आप फिलअप करें, हमारी टीम आपको रिवर्ट करेगी। पहले हम आपको प्रोवाइड कराएंगे मोर देन थाउजेंड टेम्पलेट्स, उसके बाद हम आपको प्रोवाइड कराएंगे जो हमारा पूरा कोर्स है, that too free. So thank you for watching this video. हम फिर से मिलेंगे पूरे कोर्स में और हम डिटेल में सीखेंगे ये सारी चीज़ें हम काम कैसे करती हैं। Thank you.